हेलो एवरीवन, जब बात होती है इन्वेस्टमेंट की तो हम diversification के रूल को फॉलो करते हैं, जो हमें ये कहता है कि सारा का सारा इन्वेस्टेबल फंड सिंगल इंस्ट्रूमेंट लगाने की जगह पर हमें अपने टोटल फंड्स को मल्टीपल इंस्ट्रूमेंट्स के अंदर डिस्ट्रीब्यूट कर देना चाहिए। ऐसे में पहला क्वेश्चन ये निकल कर आता है कि कैसे हम प्रोपोर्शन ऑफ इन्वेस्टमेंट डिसाइड करेंगे। इस तरह की प्रॉब्लम को हम Asset Allocation डिसीजन कहते हैं और आज मैं FINALYSIS में बात करने वाला हूं इसी प्रॉब्लम के बारे में। जनरली जब भी diversification की बात आती है तो मल्टीपल इंस्ट्रूमेंट्स हमारे माइंड में आते हैं, जैसे कि real estate हो गया, गोल्ड हो गया, इक्विटी हो गया, डिवेंचर हो गया, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज हो गया। आज के इस video के अंदर मैं तीन इंस्ट्रूमेंट्स को दिमाग में लेके चल रहा हूं, वो है equity, debentures and government securities. अगर मैं इक्विटी की बात करता हूं तो इस केस के अंदर आपको कंपनी की ओनरशिप मिल जाती है, यहाँ पे रिस्क थोड़ा ज़्यादा होता है लेकिन आपको इनकम भी काफ़ी अच्छी हो सकती है, मतलब ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज काफ़ी ज़्यादा अवेलेबल होती हैं। अगर मैं डिवेंचर्स और गवर्नमेंट सिक्योरिटीज की बात करता हूं तो इस केस के अंदर आप अपना पैसा या तो किसी कंपनी को या गवर्नमेंट को लोन के तौर पे देते हैं और उसके बदले में आपको एक फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया जाता है और एक फिक्स टाइम पीरियड के बाद आपका जो प्रिंसिपल अमाउंट है वो आपको रिफंड कर दिया जाता है। सबसे पहला क्वेश्चन ये निकल कर आता है कि हम अपना प्रोपोर्शन ऑफ इन्वेस्टमेंट कैसे डिसाइड करेंगे। अगर मैं ये कहता हूँ कि मेरे पास हंड्रेड रुपीज हैं और मैं चाहता हूँ कि मैं फोर्टी रुपीज तो इक्विटी में लगा दूं, ट्वेंटी रुपीज मैं डिवेंचर्स में लगा दूं और जो मेरा रेजिडुअल फंड है वो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज के अंदर लगा दूं, क्या ये प्रोपोर्शन मेरे लिए सही है? और ऐसा भी हो सकता है कि जो दूसरा investor है उसके लिए डिफरेंट प्रोपोर्शन हो। आज मैं इसी के बारे में बात करूंगा। देखिए, जब भी हम Asset Allocation के बारे में बात करते हैं तो कई सारी अप्रोचेज हमारे पास अवेलेबल हैं, लेकिन उसमें से सबसे ज्यादा पॉपुलर जो दो अप्रोचेज हैं उसके बारे में हम डिस्कशन करेंगे। जो पहली अप्रोच है उसका नाम है एज बेस्ड अप्रोच। ये बहुत ही सिंपल अप्रोच है और ये उन लोगों के लिए है जिनको Indian capital market के बारे में बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है। इसका रूल बड़ा सिंपल है, जो आपकी एज है आप उसको हंड्रेड में से लेस कर दीजिए और जो आपके पास वैल्यू निकल कर आती है उतना परसेंट पैसा तो आप इक्विटी में इन्वेस्ट कीजिए और बाकी का जो पैसा है वो डिवेंचर या गवर्नमेंट सिक्योरिटीज के अंदर आप लेके जाइए। एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैं चालीस साल का हूं तो मैं हंड्रेड में से फोर्टी को लेस कर दूंगा, जो वैल्यू निकल कर आ रही है वो है सिक्सटी, तो मैं क्या करूंगा, सिक्सटी परसेंट पैसा तो अपना इक्विटी में इन्वेस्ट कर दूंगा और जो बाकी का मेरा फोर्टी परसेंट है वो डिवेंचर्स है मैं गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में लेके चला जाऊंगा। उसके पीछे का लॉजिक बड़ा सिंपल है। देखिए, जैसे जैसे हमारी एज बढ़ती है वैसे वैसे हमारी रिस्क टेकिंग कैपेसिटी भी क्या हो जाती है, कम होती चली जाती है। तो जितनी कम एज होगी आप उतना ही ज्यादा रिस्की इन्वेस्टमेंट के अंदर अपना पैसा लेकर जाइए। और जैसे मैं थोड़ी देर पहले बता रहा था, जो इक्विटी है वो रिस्की इन्वेस्टमेंट को ही सिंबलाइज करता है। यहाँ पे रिटर्न काफी अच्छी होती है और ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज भी काफी ज्यादा अवेलेबल होती हैं। Asset Allocation के अंदर जो दूसरी अप्रोच अवेलेबल है उसका नाम है risk profile approach. According to this approach एक investor को तीन कैटेगरीज में डिवाइड किया जाता है, वो है कंजर्वेटिव, मॉडरेट एंड एग्रेसिव।
कंजर्वेटिव इन्वेस्टर्स वो होते हैं जो बिल्कुल भी रिस्क लेना पसंद नहीं करते। अगर आप भी इस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको गवर्नमेंट सिक्योरिटीज के अंदर अपना पैसा रखना चाहिए। ऐसा मैं आपको इसलिए कह रहा हूं क्योंकि गवर्नमेंट सिक्योरिटीज के अंदर आप अपना पैसा सरकार को लोन के तौर पे देते हो, डिफॉल्ट की पॉसिबिलिटी बहुत कम होती है। बट आपको दिमाग में रखना है इन्वेस्टमेंट का एक रूल भी है, मोर रिस्क मोर गेन। क्योंकि यहाँ पर आपका रिस्क कम है तो यहाँ पे इनकम भी आपको कम होने वाली है। दूसरी तरह के जो investor है उसको हम कहते हैं मॉडरेट investor. ये जो investor होते हैं ये रिस्क और रिटर्न के बीच में बैलेंस मेंटेन करके चलते हैं। मतलब कि एक कंजर्वेटिव investor से तो ज्यादा रिस्क उठाने को तैयार हैं, लेकिन एग्रेसिव investor के मुकाबले कम रिस्क उठाते हैं। तो यहाँ पर आप 50-50 का बैलेंस भी मेंटेन कर सकते हो। 50% पैसा आप अपना इक्विटी के अंदर डिपॉजिट कर सकते हैं और जो बाकी का 50% है वो डिवेंचर्स या गवर्नमेंट सिक्योरिटीज के अंदर लेकर जा सकते हैं। यहाँ पर क्या होगा, क्योंकि 50% पैसा आपने इक्विटी में रखा है तो आपको ग्रोथ की अपॉर्चुनिटी भी मिलेगी और बाकी का पैसा क्योंकि डिवेंचर्स एंड गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में है तो आपको फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट भी मिलता रहेगा और एक फिक्स पीरियड के बाद आपका जो प्रिंसिपल अमाउंट है वो आपको रिफंड कर दिया जाएगा। और जो तीसरी कैटेगरी है वो है हमारे पास एग्रेसिव investor. ये वो कैटेगरी है जहां पर investor बहुत ज्यादा रिस्क लेने को तैयार होता है, बहुत ज्यादा एग्रेसिव होता है। अगर आप भी ऐसी नेचर रखते हैं तो आपको अपना मैक्सिमम जो टोटल इन्वेस्टेबल फंड है वो इक्विटी के अंदर रखना चाहिए। यहाँ पे ग्रोथ अपॉर्चुनिटी ज्यादा रहती है बट यहाँ पे रिस्क भी ज्यादा है। जैसे मैंने कहा मोर रिस्क मोर गेन, क्योंकि आप ज्यादा रिस्क उठा रहे हैं तो आपको ज्यादा गेन तो मिलेगा, लेकिन यहाँ पर आपके पैसे के खोने की पॉसिबिलिटी भी बहुत ज्यादा हो जाती है। चलिए अब हमने Asset Allocation की अप्रोचेस को यूज करके ये तो पता लगा लिया कि किस इंस्ट्रूमेंट के अंदर कितने परसेंट पैसा हम लोग लगाने वाले हैं। बट आपको क्या लगता है कि हमारी प्रॉब्लम यहाँ पे खत्म हो जाती है? एक्चुअली यहाँ पर एक नई प्रॉब्लम शुरू हो जाती है। आइए समझते हैं वो कैसे होता है। देखिए, हमने किसी पर्टिकुलर इंस्ट्रूमेंट के अंदर अपना पैसा इन्वेस्ट कर दिया है। अब उस इंस्ट्रूमेंट का जो मार्केट प्राइस है वो हमेशा सेम थोड़ा रहेगा। Because of demand and supply pressure her instrument का प्राइस बदलता रहता है और जब जब इनका मार्केट प्राइस बदलेगा तो आपका जो प्रोपोर्शन ऑफ इन्वेस्टमेंट है वो भी चेंज हो जाएगा। ऐसे केसेस के अंदर हमें portfolio को कॉन्टिन्यूसली मॉनिटर करना होता है और अगर हमारा proportion of investment different different instrument के अंदर चेंज होता है तो हमें फिर से अपने portfolio को रीसेट करना होता है, जिसे हम portfolio rebalancing के नाम से जानते हैं। आइए अब समझते हैं कि portfolio rebalancing क्या है और ये कैसे काम करता है। Portfolio rebalancing का मतलब होता है एक investor को अनडिजायरेबल रिस्क से बचाना। इस पूरे के पूरे कॉन्सेप्ट को समझने के लिए छोटा सा एग्जांपल लेते हैं। मान लीजिए मेरे पास 1 लाख रुपीस हैं और मैं तीन इंस्ट्रूमेंट्स के अंदर अपना पैसा लगा रहा हूं, वो है equity, government securities and debentures. और मैंने Asset Allocation की अप्रोचेस को यूज करके ये डिसाइड कर लिया है कि मैं 30% पैसा तो इक्विटी में लगाऊंगा, 20% मैं गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में लगाऊंगा और 50% पैसा मैं डिवेंचर्स के अंदर लगाऊंगा। 2022 के अंदर मैंने अपना इनिशियल इन्वेस्टमेंट कर दिया, जिसके अकॉर्डिंगली मैंने 30,000 रुपये दे दिए हैं इक्विटी को, 20,000 रुपये दे दिए हैं गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को और बाकी के जो मेरे पास पैसा बचा है 50,000 रुपये वो मैंने डिवेंचर्स में लगा दिए। जैसा कि मैं आपको थोड़ी देर पहले बता रहा था, जो फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स हैं उनका मार्केट प्राइस हमेशा सेम नहीं रहता, because of demand and supply pressure वो चेंज होता रहता है और इस कारण से मेरा प्रोपोर्शन ऑफ इन्वेस्टमेंट जो है मल्टीपल इंस्ट्रूमेंट में वो भी बदल जाएगा।
आइए समझते हैं वो कैसे होता है। मान लीजिए 2023 के अंदर क्योंकि डे टू डे ट्रेडिंग हो रही थी, इंस्ट्रूमेंट का प्राइस बदल गया और हुआ यहाँ पर यह है कि जब मैंने एक साल के बाद अपने portfolio को देखा तो मुझे क्या देखने को मिलता है कि जो इक्विटी जहाँ मैंने तीस हज़ार रुपये लगाए थे, अब उनका जो मार्केट वैल्यू है वो फिफ्टी फोर थाउजेंड रुपीज़ हो चुका है। और जो डिवेंचर्स है जहाँ मैंने पचास हज़ार रुपये लगाए थे, अब उनका market value forty eight thousand rupees हो चुका है। और गवर्नमेंट सिक्योरिटी जहाँ पे मेरी initial investment twenty thousand rupees की थी, अब उसकी market value eighteen thousand rupees है। अगर मैं इसका टोटल लेता हूँ तो वो आता है one lakh twenty thousand, which is a positive sign. मैंने एक लाख रुपए लगाए थे, अभी वो एक लाख बीस हजार रुपये हो चुके हैं, मैंने बीस परसेंट कमा लिया, which is a very good thing. लेकिन अगर मैं प्रोपोर्शन ऑफ इन्वेस्टमेंट की तरफ ध्यान दूं तो देखिए क्या देखने को मिलता है कि चौवन हजार रुपये मेरी इक्विटी की वैल्यू है और अगर मैं एक लाख बीस हजार से इसका प्रोपोर्शन निकालता हूं तो वो मेरे पास कितना निकल कर आ रहा है, फोर्टी फाइव परसेंट। और अगर मैं डिवेंचर्स की बात करता हूं, अब उसकी जो मार्केट वैल्यू है वो फोर्टी एट थाउजेंड है और प्रोपोर्शन ऑफ इन्वेस्टमेंट मेरा हो चुका है फोर्टी परसेंट। और अगर मैं गवर्नमेंट सिक्योरिटीज की बात करता हूं तो यहाँ पर मेरा जो प्रोपोर्शन ऑफ इन्वेस्टमेंट है वो है फिफ्टीन परसेंट। हालांकि ओवरऑल मैं पैसा कमा रहा हूं, लेकिन यहाँ पर एक बात सोचने वाली है कि मैं इक्विटी के अंदर तीस परसेंट पैसा रखना चाहता था, लेकिन अब यहाँ पर क्या हो चुका है, मेरा जो इन्वेस्टमेंट इक्विटी में है वो बढ़ चुका है और वो फोर्टी फाइव परसेंट हो चुका है। और दूसरी तरफ डिवेंचर के अंदर वो दस परसेंट कम हो गया है और गवर्नमेंट सिक्योरिटीज के अंदर वो पांच परसेंट कम हो चुका है। तो ऐसे केसेस के अंदर क्या करना होगा, मुझे अपने portfolio को रीसेट करना होगा। अब वो कैसे होगा, ये बहुत ही सिंपल है। आपने करना क्या है, आपका इक्विटी के अंदर प्रोपोर्शन जो है अब वो फोर्टी फाइव परसेंट हो चुका है, जबकि आप रखना चाहते थे थर्टी परसेंट, तो आप क्या करें, फिफ्टीन परसेंट स्टेक को सेल कर दीजिए। अब एक लाख बीस हजार का पंद्रह परसेंट निकालता हूं तो कितना निकल कर आता है, वो अठारह हजार, मतलब कि एटीन थाउजेंड रुपीज। तो मैं क्या करूंगा, अठारह हजार का जो अपना स्टेक है उसको मैं सेल कर दूंगा। अब यहाँ पे क्या होने वाला है, फिफ्टीन परसेंट मैंने सेल कर दिया है, डिवेंचर में मेरा जो स्टेक था वो फोर्टी परसेंट हो चुका है, जबकि वो फिफ्टी परसेंट होना था। तो मैं क्या करूंगा, अपना टेन परसेंट स्टेक मैं डिवेंचर के अंदर इंक्रीज कर दूंगा और बाकी का जो फाइव परसेंट है वो मैं गवर्नमेंट सिक्योरिटीज के अंदर इंक्रीज कर दूंगा। मतलब कि जो पैसा इक्विटी को बेचने से मिलेगा उससे मैं डिवेंचर्स और अपनी गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को परचेज कर लूंगा और इस तरीके से मैं अपने portfolio को रीसेट कर सकता हूँ। तो यही था मेरा आज का video जहां मैंने आपको ये बताया कि Asset Allocation क्या होता है। और एक बार आप प्रोपोर्शन ऑफ इन्वेस्टमेंट जब चूज कर लेते हैं तो प्रॉब्लम खत्म नहीं हो जाती, बल्कि नई प्रॉब्लम शुरू हो जाती है जिसका सॉल्यूशन छुपा हुआ है portfolio rebalancing के अंदर। लेकिन मैं आपको यहाँ पे सलाह देना चाहता हूँ कि कॉन्टीन्यूसली या बहुत ही फ्रिक्वेंटली portfolio को रीसेट नहीं करना, क्योंकि जब आप इसको रीसेट करते हो तो आपको ट्रांजैक्शन कॉस्ट भी पे करनी पड़ती है और गवर्नमेंट को टैक्सेस भी पे करने पड़ते हैं। And the most important thing, अगर आपका किसी इंस्ट्रूमेंट के अंदर प्रोपोर्शन ऑफ इन्वेस्टमेंट चेंज हो गया है और वो इंस्ट्रूमेंट अगर अच्छा परफॉर्म कर रहा है तो बेटर यह है कि portfolio मत चेंज करें, अपना इन्वेस्टमेंट को लेके एटीट्यूड चेंज करें। यही था मेरा आज का video. I hope आपको अच्छा लगा होगा, तो इसको लाइक एंड शेयर करना ना भूलिएगा। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो please hit the subscribe button. Thank you so much for watching this video. Take care.